मीम नीज की टीम पहुचे है आज मुंबई जहां पर हम मुलाकात करेंगे कुल हिंद मजली से इत्यादल मुस्लिमिन की शेरनी माने जाने वाली एक कारेकरता आईशा सेक्स है जो खुद प्रोफेशनली एक टीचर भी है और इनसे हम यह जानना चाहेंगे कि मानुरिटी के लिए आज की टेट में एजुकेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है आईशा जी आप इस मामले में क्या सेवा कर सकती मानुरिटीस की या उनके बारे में आपने क्या सोचा असलाम आलेकूम आप सभी भाई बेहनों को मेरी तरफ से पहली ब्यक्तो रमदान मुबारबत और ईद की भी बहुत बहुत मुबारत आप जैसे कि आपने एडुकेशनल के ऊपर से बात किया है तो आपने देखा होगा रेसेंट ही हमने इतने मुद्दे क्लियर किये हैं एडुकेशनल के इसाफ से जह जो जाके हमने यहां बच्चों को निकाल दिया गया था पच्छी स्टूरेंट के उपर तो उनको हमने रि अब भी तीन पहले आपको भी पता है कि स्कूल को खाली करने का नोटीज दिया हुए था कि जल्दी से जल दो दीम में तापको सदली खाली उस बावाल पे हम और हमारे जो भाहिकल के डिश्रिक प्रेसिदेंट सादिक जारी साहब है उनके साथ हम हमारी लीडिस टीम को सभी म के साना में पास और उनसे बातचीत की और उनको बतायागा जो जो अगर जो उनके वाड में आ रहे थे हैं उनके पास जाने का मुड़ा हमारा यह था कि यह उनके लोर के अंदर ए इस पुछ्स पढ़ए थे अगर जो भूँ इस पर नहीं रिस्पॉंस देती हमें तो हम यो तो हम धर्ना अंदुगन करते हैं और किसी ना किसी जर्य से हमारी मांग पूरी करते हैं और हमने उनसे यह भी कहा था अगर जो वह हमारी मांग नहीं मानेंगे तो हम सीधे सीधे रस्ते पर उसा जाएंगे तो आगे इस बारे में मतलब क्या हुआ, BNC ने क्या आप लोग को खारवाह रोग दी है? यह आप लोग का एक्शन जो किस कहा तक पहुचा है? कुग एक्षिन का रियक्षण तो हुआ है और इस काम को उन्होंने सडली फटफट पेपरवर्क हमारे सामने उन्होंने पेपरवर्क ला के दिखाये जो ऑफिसर्स थे उनको भी हमारे बुलाया और हमारे से पाच्छीत करवाई और उनको इंटिमेशन भी दिया है के लेकिन स्कूल खाली नहीं हुई जो थी सौला की डेट थी स्कूल खाली का नहीं हुई आलमदिलिल्ला तो इसका मतलब यह कि आप लोग काम सक्सेस हुआ है तो अब मेम नियुस की तिम आप से जानना चाहेगी कि आने वाले 2017 बेहन सी इलेक्षन पर आप लोग की क्या तःयारी आने 2017 की एलेक्षन के लिए तैयारी तो अलमदिल्ला बहुत अच्छे से चल रही है जहां तक आप देखोगे तो अभी बॉडी भी डिक्लेर हो गई है तो आईसा आईसा भी यह रमजान का वात्त है इसलिए काम करने का तो थोड़ा स्टॉप है बट इंशालला रमजान बाद ह जीतोड और मैनत करेंगे और खामियाभी हासिल होगी हमारे इतने कॉर्परेटर निकल के आएंगे के लोग भी ताजूप करेंगे और मैडम आप भी कोई न्यूस दिना चाहिए जाए जाए लेडी स्विंग की तरफ से मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि यसे कि रमजान का मह तरक से हम लोग वर्क कर रहे हैं अभी फिलाल तो इसके लेडी स्विंग की तादाद नम्मर ओफ ही है लेकिन आने वाले दिनों में इंशाला इसकी तादाद जरूर पड़ेगी और जितने भी जरूरते हैं लेडी स्विंग की वो जरूर फिल्फिल होगी तो ये थी M.A.M इसके लेडी स्विंग की दो लेडी स्विंग और जरीना अंसारी इनका कहना है कि आने वाले वक्त में कुल हिंद मजली से इताद नम्मुस्लिमिन का एक अलग ही नजरिया देखने को मिलेगा मुंबई में तो देखते हैं आगे क्या होता है कैमरामेन कासीम अली के साथ शा